आप जानते हैं मानेरी प्रधान मंत्री जी वित्तिय समावेशन यानि फिनांशल इंक्लूजन पर बल देते हैं गाउं और शेहरों के अंतर को पाटते हुए युवाओं की कौशल विकास के माध्यम से भागिदारी सुनिश्चित करनी चाहिए भारत एक्रिशी प्रधान देश है आधी से अधिक आबादी गाउं में रहती है इसलिए कौशल प्रशिक्षन केंद्र शेहरों के साथ साथ देश के बहुत से गाउं तक पहुँच रहे हैं जिससे ग्रामीन शेत्रों के युवा भी आत्निर्भर और सशक्त हो सकें वित्य समावेशन के लिए कौशल का प्रमानी करन किया जाएगा यानि ग्रामीन बैंकिंग करिस्पॉंडेंस जिससे आप ग्रामीन डाकसेवा भी कह सकते हैं उनका प्रमानी करन किया जाएगा ग्रामीन डाक सेवक के business correspondent के रूप में वित्य समावेशन के लिए BFSI Sector Skill Council ने भारत के अनेकों गाउं में विस्त्रिल सर्वशेष नुकता प्रोग्राम के recognition के तहद एक लाग सतर हजार ग्रामीन डाक सेवकों को प्रमान पत्र देने के लिए इंडिया Post Payments Bank के साथ समझोता ग्यापन पर हस्ताक्षर किये हैं जिन में से दो ग्रामीन डाक सेवकों को आज यहाँ इस मंच पर प्रमान पत्र प्रदान किये जाएंगे लेकिन उससे पहले आई आपको दिखाते हीं इससे संबंदित ये विडियो इंडिया Post Payment Bank के माद्जम से देश के लगबग डेर लाख डाक घरों को बैंकिंग सेवाओं के लिए तयार किया जा रहा है हमारा लक्ष है कि हमारे डाकिया साथी ही चलते फिरते बैंक बनकर बैंकिंग सेवाएं घर घर तक पहुंचाएं सूरज की सहर के कॉलेज में पढ़ाई कैसे चल रही है अब भी एड्मिशन के लिए पैसे बेजे थे बोल रहा था पढ़ाई अच्छी है कॉलेज की और खर्चे के लिए पैसे लेकर हर महीने कौन जाएगा अरे नाना यहीं से उसके खाते में पैसे डाल देते हैं पैसे यहां से बेज सकते हैं क्या हाँ हम ग्रामिन डाक सेवक जी को बुला लेते हैं वहीं पैसे बेज देते हैं IPPB की जगह कोई और खाता हो तो भी बेज सकते हैं पूरे गाव भर में बैंकिंग सुविधा को घर घर पहुँचा कर वित्तिय समावेशन के कारे को पहला रहा है BFSI SSC ने कई विडियो बनाए हैं जिन्हें ग्रामीन डाक सेवक अपने मोबाइल फोन पर देख सकते हैं ये विडियो निम्न विश्यों पर बने हैं IPPB खाते खोलने का तरीका नकत जमा करने और निकालने का तरीका विप्रेशन नकत प्रबंधन इन विडियो का 13 भाशाओं में अनुवाद किया गया है और उमीदवारों के पास उन्हें देखने का विकल्प मौजूद है साथ ही सभी उमीदवार 13 भाशाओं में इसका मूल्यांकन परिक्षा दे सकते हैं यह एक आदर्श उदाहरण है जिसमें कई मंद्रालेओं को एक साथ मिलकर काम करते हुए देखा जा सकता है इस प्रयास के माध्यम से BFSI SSC का लक्ष एक लाग सतर हजार ग्रामीन डाक सेवकों को प्रशिक्षित करना है हम बैंक को गाँ और गरीब के दरवाजे पर पहुंचाने का काम आरंब कर रहे हैं और हमारी चीछियां लेने वाला डाकिया अब चलता फिरता बैंक भी बन गया है और अब हम मंच पर आम अंत्रित करना चाहेंगे रामीन डाक सेवकों को सबसे पहले बुला रहे हैं हम सेतु पीवी को आप से निवेदन कर प्या मंच पर आएं और साथ ही निवेदन कर रहे हैं रामकृषण जी से आप भी मंच पर आएं इसके लावा इंडिया पोस्ट पेमिन्स बैंक के CEO श्री सुरेश सेटी जी से हमारा निवेदन कर प्या आप भी मंच पर आएं और साथ ही और अब हम हमारे आच्छी करन की मुख्या अटिटी माननी केंद्रिय वित्रमंतरी श्रीमत्री निम्ला सिता रमन जी से निवेदन करेंगे क्रपे आप प्रमान पत्र ने प्रदान करें सेथु पीवी और रांकृषन ग्रामीन डाकसेवक का प्रमान पत्र माननी ये मुख्यातिती से प्राप्त करते हुए से निवेडिवा रांकृषन पत्र घड़त्रा हैं बहुत बहुत धन्यवाद मैननी मंत्री जी और आप दोनों को बहुत बहुत बढ़ाई आप सभी का धन्यवाद केंद्रिय कानून वर्न्याई और संचार एलेक्ट्रोनिक्स एवं सूशना प्रद्योगी की मंत्री श्री रविशंकर प्रसाद जी जो लगभग पांच दशकों से सामाजीक जीवन में सक्रिये हैं जिनके व्यक्तित्व, प्रितित्व, योगदान, एवन जीवन यात्रा से हम सब भलिभाती परिशित हैं 2014 में आरम हुए डिजिटल इंडिया प्रोग्राम की सफलता का श्री माननी मंत्री जी को ही जाता है